तो जितने भी विद्यार्थियों का नामांकन हुआ है इंटरमीडिएट सत्र 2024 से 26 में ओएफएसएस के तहत, अर्थात कि अभी आपका क्लास इलेवेंथ में तुरंत नामांकन हुआ है ओएफएसएस के थ्रू, तो आपका जो रजिस्ट्रेशन आपका सबसे आप जानते हैं कि आपका भले ही इंटर बोर्ड एग्जाम 2026 में पड़ेगा, बट उससे पहले आपका इलेवेंथ में रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरा जाता है, तो आपका रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरने की शुरुआत हो चुका है। यहाँ पे देखिए ऑफिशियल अपडेट आ गया है, तो यहाँ पे आइए इस अपडेट को समझते हैं। तो यहाँ पे देखिए बिहार बोर्ड की तरफ से आज जारी किया गया ऑफिशियल अपडेट है। बताया जा रहा है कि यहाँ पे जो भी विद्यार्थी 2024 से 26 के तहत नामांकन लिए हैं ओएफएसएस के तहत किसी भी क्लास, किसी भी इंटरमीडिएट संस्थान में क्लास इलेवेंथ में, तो उनका रजिस्ट्रेशन फॉर्म अब भराने जा रहा है आज से। आइए देखते हैं क्या क्या महत्वपूर्ण बात इसमें बताया जा रहा है। तो यहाँ पे नीचे की तरफ बढ़ेंगे तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि आपका जो ओएफएसएस पे आप ऑनलाइन आवेदन किए थे उसके जैसा उसी के आधार पे आपका ये एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म जारी किया गया। मतलब पहले क्या होता था कि जो भी आपका रजिस्ट्रेशन फॉर्म आता था पूरा आपको ए टू जेड जानकारी भरना होता था, बट अब वो ऐसा नहीं है। आपका जो भी रजिस्ट्रेशन फॉर्म आएगा उस पर आपका हर एक जानकारी प्री प्रिंटेड होगा, बस विषय वगैरह आपको टिक करना है। जो भी विद्यार्थी देखिए जिनका कंफ्यूजन था कि आपका नाम सिर्फ लिखा था आर्ट्स से, तो आर्ट्स में कौन कौन विषय लिए हैं, साइंस से तो साइंस में आपका बायो है कि मैथ है, एक्स्ट्रा में क्या है, तो वो सभी अब इसमें आपको भरने की स्वतंत्रता रहेगा, यहाँ पे आप भर सकते हैं। ठीक है, तो यहीं पे अब आप मतलब कि अपने स्ट्रीम के अंतर्गत, ये नहीं कि आर्ट्स का नामांकन हुआ है तो साइंस का विषय नहीं भर सकते हैं, बट साइंस में ही जो विषय चाहे आप ले सकते हैं, आर्ट्स में ले सकते हैं, इसी तरह कॉमर्स में। तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि आपका रजिस्ट्रेशन हो रहा है। यहाँ पे आगे की तरफ बताया गया कि हर एक जानकारी प्री प्रिंटेड है, ऐसे आप लोगों का डिमांड आएगा। तो देखिए आपका पहला ये काम हो रहा है इंटर बोर्ड एग्जाम 2026 के लिए, 24 से 26 जो आपका सत्र है, तो उसके लिए पहला काम हो रहा है। अगर आप रजिस्ट्रेशन फॉर्म अपना सही सही भरेंगे तो आगे आपको किसी भी तरह की कठिनाई की सामना नहीं करना पड़ेगा। आपको ओरिजिनल जो आपका डमी रजिस्ट्रेशन कार्ड कुछ दिन बाद आएगा, ओरिजिनल रजिस्ट्रेशन कार्ड आएगा, एग्जाम फॉर्म, तो उसमें कोई भी त्रुटि नहीं बचेगा। तो आप लोग का डिमांड आएगा तो आगे हम लोग सीख लेंगे एक विद्यार्थी का एग्जाम फॉर्म लेकर कि कैसे आपको एग्जाम, एक विद्यार्थी का रजिस्ट्रेशन फॉर्म लेकर कि कैसे आपको रजिस्ट्रेशन फॉर्म भर रहा है। यहाँ पे नीचे की तरफ हम लोग बढ़े तो पूरा यहाँ पे विषय है कि किस विषय में, जैसा अनिवार्य विषय में आपको क्या लेना है, पूरा यहाँ पे जानकारी दिया जा रहा है। आपको चिंता नहीं लेना, मैं एक विद्यार्थी का भर के दिखा दूंगा, वैसे ही आपको भर लेना है। ठीक है, अब यहाँ पे आइए नीचे की तरफ हम लोग देखते हैं पूरा ऑफिशियल अपडेट। तो डेट वगैरह का जानकारी यहाँ पे मिल गया, देख लीजिए कि 11 से मतलब आज से आपका रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरा रहा है और कब तक भराएगा तो 25/9 तक। यहाँ पे देख पा रहे हैं 11 से आज से आपका रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरा रहा है और 25/9 तक अपना registration form inter board exam 2026 के लिए आप भर सकते हैं। 24 से 26 सत्र की बात हो रहा है। अब यहाँ पे डेट आपको क्लियर मिल गया कि 11 से मतलब आज से लेकर 25/9 तक अपना रजिस्ट्रेशन फॉर्म आप भर सकते हैं। कैसे भरना है तो आपको स्कूल में जाना होगा, अपने टेन प्लस टू विद्यालय महाविद्यालय में, वहां से आपको रजिस्ट्रेशन फॉर्म प्राप्त करना होगा और वहां पे मैं बोला और जानकारी प्री प्रिंटेड होगा और कुछ जानकारी आपको भर के और वहीं पे जमा करना होगा, तो लोग ऑनलाइन करेंगे। ठीक है, फी वगैरह की चर्चा यहाँ पे देख लीजिए कितना फी लग रहा है। तो अगर आप मतलब कि स्वतंत्र कोटि के परीक्षार्थी हैं तो नौ सौ पंद्रह रुपया शुल्क देना होगा। अगर आप नियमित कोटि रेगुलर से फॉर्म भर रहे हैं तो पांच सौ पंद्रह रुपया शुल्क देना होगा। ठीक है, तो स्कूल से पता चलता है कि किनका नामांकन रेगुलर से हुआ है, किनका प्राइवेट से। अगर आपका रेगुलर से है तो पांच सौ पंद्रह रुपया शुल्क देना, अगर स्वतंत्र कोटि के परीक्षार्थी हैं तो नौ सौ पंद्रह रुपया आपसे शुल्क लिया जाएगा।
और वहीं पे जो विद्यार्थी किसी अदर बोर्ड से, मतलब जो मान लीजिए बिहार बोर्ड से आप मैट्रिक किए थे और बिहार बोर्ड से ही इंटर में नामांकन ले रहे तब तो मैं ऊपर शुल्क बता दिया। और जो विद्यार्थी किसी अन्य बोर्ड से मैट्रिक की बोर्ड एग्जाम उत्तीर्ण करके और बिहार बोर्ड से नामांकन लिया अगर नियमित कोटि से तो उनको सात सौ पंद्रह और स्वतंत्र कोटि से लिए तो ग्यारह सौ पंद्रह रुपया। ये किनके लिए, जो अलग बोर्ड से मतलब मैट्रिक किए थे सीबीएसई, आईसीएसई या अदर स्टेट बोर्ड से। आगे की तरफ यहाँ पे पूरा फी वगैरह का कैसे जमा करना है ये पूरा आपके लिए नहीं है, स्कूल कॉलेज के लिए। यहाँ पे बाकी यहाँ पे पूरा जानकारी आपका समाप्त हुआ। पूरा आपका रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरा रहा है 2024 से 26 सत्र के लिए। यहाँ पे देख लीजिए ग्यारहवीं कक्षा के लिए और इंटर बोर्ड एग्जाम 2026 का रजिस्ट्रेशन फॉर्म है। तो रजिस्ट्रेशन फॉर्म की पूरी जानकारी, कैसे रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरना है, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लेकर जाना है, कितना फी वगैरह लग रहा है, ऑफिशियल अपडेट, रजिस्ट्रेशन फॉर्म का पीडीएफ डाउनलोड करना है, इन सभी कार्य करने के लिए सिंपल से आपको अपने मोबाइल फोन का कोई भी ब्राउजर ओपन करके गूगल सर्च बॉक्स में आइए और स्पेलिंग जो मैं आपके सामने लिखकर सर्च किया, यही स्पेलिंग या लिखा हुआ भी आ रहा होगा आपके स्क्रीन पर, टाइप करके सर्च कीजिए, आपके सामने सर्च रिजल्ट आ जाएगा। और A r carrier point dot com website इस तरह शो होगा। सिंपल सा आपको इस A r carrier point dot com website पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने देखिए कुछ इस तरह ऑफिशियल वेबसाइट ओपन कर देगा। यहाँ पे नीचे की तरफ बढ़िएगा और Bseb अपडेट में आ जाइएगा। यहाँ पे देखिए Bseb अपडेट और इसमें पढ़ लीजिएगा कहाँ पे लिखा गया है Bseb inter registration form 2025 for exam 2026, ठीक है। यहाँ पे देख लीजिए, तो जहां पे भी आप में इस तरह पोस्ट लिखा मिल जाए Bseb अपडेट में कि Bseb inter registration form 2025 for exam 2026, simple सा आपको इसी पोस्ट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे, मैं आपके सामने यहाँ पे क्लिक करके दिखा दे रहा हूँ, तो यहाँ पे देखिए इंटर रजिस्ट्रेशन फॉर्म को लेकर यहाँ पे एक एक जानकारी ये आपके सामने ओपन कर देगा। और यहाँ पे नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करके आप सभी जानकारी पढ़ सकते हैं कि रजिस्ट्रेशन फॉर्म क्या है, कैसे भरना है, डेट वगैरह यहाँ पे देखिए सारा डेट वगैरह भी अपडेट है, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको लेकर जाना होगा, तो जो भी आपको एडमिशन के संबंधित मतलब जो भी एडमिशन आप कराए होंगे, जो मिला होगा आपके पास स्लिप वगैरह वो, उसके साथ साथ आपका टेंथ का मार्कशीट, कास्ट सर्टिफिकेट, अगर आप EBC, S C, S T, OBC category के छात्र हैं तो आधार कार्ड का फोटोकॉपी, पासपोर्ट साइज का फोटो, बैंक पासबुक का photocopy, email ID, mobile number, registration fee, आपका एसएलसी का जीरोक्स कॉपी, अगर आप माइग्रेशन होगा अदर बोर्ड से आप उत्तीर्ण किए तो माइग्रेशन सर्टिफिकेट, इतना लेकर जाना होगा, तब आपका जो है रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरा गया, सभी डॉक्यूमेंट्स लगेगा। रजिस्ट्रेशन फॉर्म का डाउनलोड करना चाहते हैं पीडीएफ तो आर्ट्स का, साइंस का, कॉमर्स का, वोकेशनल का, सभी का यहाँ पे दिया गया, तो यहाँ से क्लिक करके आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो इंटर बोर्ड एग्जाम 2026 के लिए जिनका भी 2024 से 26 सत्र में अभी वर्तमान में ओएफएस के थ्रू क्लास इलेवेंथ में नामांकन हुआ है, उनका रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरा रहा है। मैं पूरा ऑफिशियल अपडेट आपको दिखा दिया। आप चाहते हैं किसी छात्र का मैं भर के समझा दूं तो भी कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और बाकी जानकारी A R career point search करके A R career point dot com website के Bseb अपडेट में जहां पे भी लिखा है इंटर रजिस्ट्रेशन फॉर्म 2025 फॉर एग्जाम 2026, यहां से आकर संपूर्ण जानकारी पढ़ लीजिए। रजिस्ट्रेशन फॉर्म किस रूप में जारी किया गया वो भी आप देख सकते हैं, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स वगैरह लग रहा है, कितना फी है, संपूर्ण जानकारी यहाँ पे है। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।